नमस्कार दोस्तों, मैं Rajeev ranjan फिर से आज अपने YouTube चैनल पर आज एक नए टॉपिक को लेकर मैं आज आपसे साझा करने वाला हूं। ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक मुझे कई दिनों से मैसेज में और चैट बॉक्स में मुझे मिल रहा था कि सर बहुत ऐसे लोग होते हैं जो कि प्लान देखते हैं, प्लान देखने के बाद वो भाग जाते हैं, वो फ़ोन नहीं पिक करते, वो रेस्पॉन्स नहीं करते। आखिर क्या दिक्कत आ जाता है जिसकी वजह से ये सारे लोग दोबारा हमसे मिलने से हिचकिचाते हैं। तो आज मैं इस टॉपिक पे बात करने से पहले मैं बोलना चाहूँगा कि अभी तक जिन लोगों ने subscribe नहीं किया इस चैनल को subscribe करें, like करें और comment करें, ताकि मैं भी आपके लिए मोटिवेट होकर हमेशा नए नए टॉपिक पे आपके सामने वीडियो लेकर आता रहूं। तो आज के टॉपिक पे जब हम आते हैं तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा कि जब भी आप किसी गेस्ट से आपकी planshow हो रही होती, जब भी किसी गेस्ट को आप प्लान के बारे में बता रहे होते तो गेस्ट से सबसे पहली चीज़ हम क्या करते हैं ना, कई ऐसे लोग होते हैं ना, कई ऐसे एसोसिएट होते हैं जो ज्वाइन करते हैं और ज्वाइन करने के बाद उनके अंदर में कॉन्फिडेंस होता है, ज्वाइन करने के बाद उनके अंदर में बिलीफ पावर इतना बढ़ जाता है कि वो चाहते हैं कि हम जाएं और सामने वाले को सुनाना शुरू कर दें। तो ये network marketing के अंदर में ये गलती ना करें। आप क्या करें कि आप जब भी किसी गेस्ट से मिलने जाते हैं, गेस्ट को प्लान के बारे में बताते हैं, गेस्ट अगर आपकी प्लान को देख रहा होता है तो प्लान देखने से पहले या बताने से पहले आप एक कोशिश ये करें कि उनके बारे में उनसे खुद उनके मुंह से ये जानें। आप डायरेक्ट आप किसी से उनके बारे में नहीं पूछ सकते। आप उनको ये नहीं बोलेंगे भाई चलिए आप मेरे से मिलने आए हैं तो आज मेरे को इंट्रोडक्शन बता दीजिए अपने बारे में, आप क्या करते हैं, कैसे हैं, ये नहीं। आप सबसे पहले शुरुआत ये करें कि आप अपना इंट्रोडक्शन उनको रखें। आप network marketing से पहले क्या थे, आप network marketing में कैसे आए, ये बात 10 से 15 मिनट का टॉपिक आप अपना खुद उनके सामने रखें। जब आप 10 से 15 मिनट का टॉपिक रखेंगे तो सामने वाला, देखिए एक सिंपल सी लॉजिक है, जब मैं मैं भी काम करता था और जब भी मैं काम करता हूं तो मैं अक्सर प्लान देने के टाइम में यही एक करता हूं कि जो मुझे सामने वाले से जानना है वो मैं अपने इंट्रोडक्शन में रखता हूं। अपने इंट्रोडक्शन में मैं वो चीज़ रखता हूं जो सामने वाले से सुनना चाहता हूं। तो कोशिश आप भी ऐसा करें कि आप भी अपने इंट्रोडक्शन में वो सारी चीज़ों को रखें जो सामने वाले से आप सुनना चाहते हैं। तो अक्सर सुनने की जो इच्छा होती है वो इच्छा होती है उनकी सैलरी, आखिर वो काम क्या करते हैं, क्या पे स्केल हो सकता है, क्या उनका लाइफ स्टाइल है, क्या वो करना चाहते हैं। ये चीज़ जब आप इंट्रोडक्शन में आप अपना रखते हैं तो सामने वाला भी आपको इंट्रोडक्शन देता है। जब वो 15 से 20 मिनट का इंट्रोडक्शन देगा तो हो सकता है कि जितने भी लोग आपसे मिल रहे होते हैं वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी जॉब के अंदर में, किसी ना किसी प्रोफेशन के अंदर में होते हैं। जब वो प्रोफेशन और उस जॉब के अंदर में होते हैं तो कोशिश ये करें कि उसके अनुसार अगर वो मान लीजिए एक जॉब के अंदर में है जिस जॉब में उनको पच्चीस हज़ार की सैलरी है, उनकी इस तरीके की लाइफ स्टाइल है, आप उस तरीके की लाइफ स्टाइल और उस तरीके की सैलरी के अकॉर्डिंग प्लान अगर देंगे। हम लोग क्या करते हैं ना कि हम लोग प्लान उस अकॉर्डिंग प्लान नहीं करते। हमने अप, अपने प्लान को, हमारी प्लान भी बहुत अच्छा होती है, हमारी कंपनी भी बहुत अच्छी होती है जिसमें हम काम कर रहे होते हैं, और उसको उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं कि सामने वाले को प्लान देना शुरू करते हैं। जैसे मान लो एग्जाम्पल के तौर पर पहला लेवल मान लीजिए कि पाँच हज़ार का है, दूसरा लेवल मान लीजिए दस हज़ार का है, तीसरा लेवल पंद्रह हज़ार का, चौथा लेवल बीस हज़ार का, पचास हज़ार का, एक लाख का, दो लाख का, दस लाख का, ऐसे करके हम करोड़ों रुपए तक का लेवल दिखाते हैं उनको। फिर उसके बाद कुछ कई तरीके के कंपनियों में कार फंड होते हैं, कई तरीके का हाउस फंड होता है, कई तरीकों का ट्रैवल फंड होता है। इतना फंड हम उनको दिखा देते हैं ना कि उस बंदे को फील हो रहा होता है कि अरे यार ये जो बंदा मुझे बताया वो उसी समय से जब वो प्लान देखने आता ना उसी समय से बैठ के वो एनालाइज करना शुरू कर देता है कि ये जो मुझे प्लान दे रहा है शायद इसमें सच्चाई नहीं है, कुछ भी चीज़ सच्चा नहीं है, सारा चीज़ झूठ बोल रहा है, ये मतलब ये फेंकते जा रहा है मेरे सामने बैठ के सारी चीज़ों को फेंकते जा रहा है, क्योंकि ये मुझे जान गया है कि अब इसको जो भी मैं बताऊंगा। तो कोशिश करिए, मैं सारे एसोसिएट से, सारे नेटवर्कर से एक बात कहूंगा, जो भी network marketing business में है वो कोशिश ये करिए कि सामने वाले की जो आपने पे सैलरी, सामने वाले की जो आपने लाइफ स्टाइल देखी है, ये दोनों चीज़ों को मिलते जुलते आप प्लान उन्हें दिखाने की कोशिश करें। मतलब कहने का मतलब आपको मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर समझाऊं कि एक बच्चा होता है, वो अपने मोहल्ले में सबसे महंगी बाइक खरीद के आता है। जब वो सबसे महंगी बाइक अपने मोहल्ले में खरीद के आता है और उस मोहल्ले में उसके एवरेज का, उसके बराबर का, उसके सम, सामान का कोई बाइक नहीं होता, तो वो बंदा ऑटोमेटिक अपने आप को वहाँ का अच्छा खासा मतलब समझ रहा होता है, दमदार या फिर बोल सकते हैं अच्छा खासा कि मेरे जैसा बाइक किसी के पास नहीं है। लेकिन उसी इंसान को बाइक और उसको उठा के उस इलाके में ले जाइए जहाँ पे कोई भी बंदा ऐसा नहीं हो जो बाइक से चलता हो, सबके पास फोर व्हीलर चलने के लिए, तो वो उस इंसान का सोच और वो बाइक सेम होता है, लेकिन वहां जाने के बाद इन्वायरमेंट की वजह से उसका सोच बदल जाता है। तो मैं बताना ये चाह रहा हूं इस एग्जांपल के तौर पे कि गाड़ी वही थी, इंसान वही था, लेकिन एनवायरमेंट की बदलाव होने के वजह से उसकी सोच बदल गई। तो आज अगर जिस इंसान को आप प्लान देने जा रहे हैं ना, उस इंसान को कभी भी उनको पूरा प्लान लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, दस लाख, पचास लाख और करोड़ों का प्लान आप ना दिखाएं, उनकी समतल का प्लान दिखाएं। अगर उनकी पच्चीस हजार सैलरी है तो पच्चीस हजार इस बिजनेस से एज ए पार्ट टाइम कैसे कमाया जा सकता है, क्योंकि किसी भी इंसान को पहले ही दिनों से आप उसकी नौकरी छुड़वाकर, आप उसके पैसे को छुड़वाकर, आप अपने network marketing में लाकर उन्हें ज्वाइन करा के काम नहीं करा सकते। याद रखिए, आप उनको यह समझाएं कि आपने जो समय दिया है, जहां पे भी समय दिया है, जितना भी समय दिया है, उसमें जो आपकी सैलरी है, जो आप वहां से कमाते हैं, उसके अलावा अगर एक से दो घंटे आप निकालेंगे, निकाल के आप यहां से पांच हजार, दस हजार, मतलब आप उनको ऐसा बताएं, ऐसा समझाएं कि वो यहां पे बहुत आसान तरीके से वही समय को, जो समय वहां पे देते हैं और वहां से देने के बाद जो बच जाता है उस समय को यहां पे लगा के और वो अच्छा पैसा बना सकते हैं, पांच हजार, दस हजार, बीस हजार रुपए बना सकते हैं। दूसरा चीज क्या करना है, हम लोग जो गलती करते हैं वो नहीं करना है। करना यह है कि आप देखिए, आप करोड़ों का प्लान तब दे जब आप करोड़ रुपए कमा चुके हैं। अगर आप इस व्यवसाय से, आप इस network marketing से बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार कमा रहे हैं, तो वो उनको समझाएं कि आज मैं भी करोड़ों रुपए तक नहीं पहुंचा हूं, मैं भी लाखों रुपए तक नहीं पहुंचा, मैं यहां से तीस हजार, मैं यहां से पचास हजार हफ्ते का, दिन का कमा रहा हूं। आप अपना रियलाइज जरूर कराएं कि आपने कैसे शुरुआत किया था, स्टेप बाय स्टेप आप जिस तरीके से शुरुआत किए थे उस तरीके से आप उनको फिल कराएं। कहने का मतलब यह है मेरा कि जब भी इस बिजनेस का प्लान किसी को आप दे रहे हो ना, तो सामने वाले के लेवल पे जाके बात करें। सामने वाले का अगर लेवल पंद्रह हजार का है तो पंद्रह हजार के जैसा इंसान बन के आप उससे बात करें। नहीं, अगर आप उनको, आप वो पंद्रह का है, अगर आप करोड़ों की बात करेंगे उनके दिमाग में नहीं धंसेगा। और अक्सर ऐसे ही लोग कॉल नहीं उठाते। ऐसे ही लोग आपसे मिलने से कतराते हैं क्योंकि उनको लगता है कि जो भी बात आप बताए हैं वो बेफजूल है, बेमतलब है, कोई मतलब नहीं है उन सारी बातों का उनके लाइफ में। लेकिन अगर उनको इन सारी चीज़ों को लेकर, बिलीव में लेकर, अगर उनको सारी चीज़ों को आप समझाएंगे, बताएंगे, लेवल को आसान बना के बताएंगे, उनके समतल बर-, बता-, बराबर बना के बताएंगे, तो वो बंदा के दिमाग में जाएगा, उनको समझ में आएगा और उसके बाद वही बंदा आप में इंटरेस्ट लेके आपके पास वो कॉल करेगा। जिस जगह पे आप उनको कॉल कर रहे थे और वो नहीं आ रहे थे, उस जगह पे आपको वो कॉल करेगा और आपके साथ जुड़ना चाहेगा। अक्सर ये गलती हम network marketing में कर लेते हैं। सामने वाले के अंदर में अगर बिलीफ पैदा कर दिए कि आप भी कमा सकते हैं, क्योंकि मैं भी आप ही की तरह था आज से चंद महीने पहले, चंद साल पहले, और मैंने शुरुआत किया था। बस फर्क यही है कि हमने शुरुआत किया था, हमें उस तरीके से शायद उस तरीके से लोगों ने दिखाया था। दूसरी चीज, जब आप नए प्लानर हैं, आप नई प्लानिंग कर रहे हैं, नए प्लान देने जा रहे हैं, तो कोशिश करें कि अपने साथ में अपने अपलाइन को, अ, जरूर लेके जाएं, जो कि आपके, अ, समतल में या फिर आपसे आपको जिन्होंने इस बिजनेस में लाया है, आप उनको जरूर लेके जाएं। वो अगर आपके प्लान को देते हैं, वो आपके तरीके को समझते हैं कि कैसे सामने वाले को, गेस्ट को देना है, किस तरीके से बताना है। अगर आप ये सारा कुछ कर लेंगे तो मेरा माने कि आने वाले दिनों में कोई ऐसा बंदा नहीं होगा जो आपका प्लान देखने के बाद भाग जाएगा, आपका प्लान देखने के बाद फोन नहीं उठाएगा। ये हो ही नहीं सकता। ये तभी होता है जब सामने वाला ऑकवर्ड फील करता है, सामने वाले को फील हो जाता है कि हम नहीं कर सकते, हम शुरुआत इनके साथ नहीं कर सकते, इनका स्टैंडर्ड हाई है, इनका बोलने का तरीका अलग है, इनका, अ, लाइफ स्टाइल अलग है। ये जब तक सामने वाले से बराबर नहीं होगा, इक्वल नहीं होगा, तब तक आपके पास सेल नहीं आएगा। आपके साथ ऐसा प्रॉब्लम होता रहेगा। तो कोशिश करता हूं कि आज इस वीडियो के माध्यम से आपको ये सारी चीजें समझ में आ चुका होगा। और जब भी किसी गेस्ट को प्लान देने जाएं, कभी भी गेस्ट को समझाने जाएं, तो कोशिश करें कि समय निकाल के जाएं, कभी भी हड़बड़ में प्लान ना करें। हड़बड़ में होता क्या है कि सामने वाले का आप सुन नहीं पाते हैं, आपका वो सही से सुन नहीं पाता, इस वजह से भी होता है कई बार कि दोनों के बीच में आपस जो म्यूचुअल बॉन्डिंग बननी चाहिए वो नहीं बन पाता, जिसकी वजह से लोग दोबारा आपसे मिलना नहीं चाहता। network marketing इस दुनिया का अगर सही तरीके से समझा दिया जाए तो इस दुनिया का सबसे आसान बिजनेस है, लेकिन हम चाहे तो सामने वाले को समझा नहीं पाते उसके लेवल पे जाके, चाहे तो वो अच्छे तरीके से मेरे साथ बैठ के समझने में फील नहीं कर पाता है, इसकी वजह से हमारी और उसकी बॉन्डिंग नहीं बन पाती। लेकिन अगर बॉन्डिंग नहीं बन पाएगी तो आने वाले दिनों में इस व्यवसाय में, इस व्यवसाय में आपके पास लोग नहीं आएंगे, और ये लोगों का नहीं आने का सिलसिला तब तक खत्म नहीं होगा जब तक सामने वाले से एक अच्छा रिलेशन, सामने वाले को एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग आप नहीं देंगे। तो कोशिश करता हूं आज इस वीडियो के माध्यम से आप ये चीज़ समझ पाए होंगे कि आपका फ़ोन जो नहीं रिसीव होता है, आपके जो रिस्पॉन्स आपको नहीं मिल पाते हैं, कोशिश करेंगे कि आने वाले दिनों में आपका रिस्पॉन्स भी मिले, आपके फ़ोन भी पिक करे गेस्ट। और विश्वास मानिए इस वीडियो से इतना तो जरूर फायदा होगा। और इसी के साथ keep growing with full effort, be on the top. Thank you so much.